नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा मोगरा यानी कि mogra jasmine flower plant की care July month में आप लोग कैसे करेंगे। आप लोग देख पा रहे हैं एक mogra jasmine flower plant, मोगरा यानी कि बेली फूल, बेल फूल भी कहा जाता है इसको। बहुत ही अच्छा फ्रेगरेंस होता है ये फ्लावर प्लांट में। और July month में अभी जो फ्लावर खिला हुआ है आप लोग देख पा रहे हैं, और बर्ड्स भी है, बहुत सारे फ्लावर तो तोड़ लिया गया है। ये देखिए बहुत सारे फ्लावर तोड़ भी लिए गए हैं और ह्यूज क्वांटिटी में ब्लूमिंग है अभी, और भी बहुत सारे फ्लावर खिलने वाले हैं। एक बात आप लोगों को मैं बता देता हूँ, अभी बारिश की टाइम में ये जो बारिश की पीरियड चलेंगे, बारिश की पीरियड में बहुत ज़्यादा ब्लूमिंग नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये फ्लावर प्लांट समर सीजन में बहुत ही अच्छा से नॉन स्टॉप फ्लावरिंग करते रहते हैं। अभी फ्लावरिंग किया, फिर फ्लावरिंग करेंगे, फिर फ्लावरिंग करेंगे, ऐसे करके फ्लावर खिलते रहते हैं। लेकिन बारिश की टाइम में और विंटर सीजन में इसमें फ्लावर नहीं आते हैं। तो ये फ्लावर लेने के बाद हम और उम्मीद नहीं करेंगे कि हमारे mogra flower plant में और भी फ्लावर खिलेंगे। खिलेंगे कम क्वांटिटी में, लेस क्वांटिटी में खिलेंगे, ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं खिलेगा। तो हम क्या करेंगे, ये फ्लावर लेने के बाद जो टिप्स दिखाई देंगे, लंबे लंबे जो टिप्स होंगे, छोटे छोटे नहीं, जो लंबा लंबा टिप्स है, लंबे लंबे ब्रांचेस है, उसका टिप्स को कट कर दूंगा। इसका अभी रेनी सीजन में बारिश की पानी से ग्रोथ बहुत अच्छा होगा, ये काफ़ी लंबे हो जाएंगे और घने भी हो जाएंगे, मल्टीपल ब्रांचेस आएंगे। आपके पास अगर फ्लावर प्लांट है, छोटे हैं, उसका भी आप पिंचिंग करें तो ये घना हो जाएगा, मल्टीपल ब्रांचेस आ जाएंगे और नेक्स्ट ईयर आपको फिर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर मिलेगा। मेरे फ्लावर प्लांट देखिए एक 10 इंच की पॉट में लगा हुआ है, ये देखिए प्लास्टिक की पॉट में लगा हुआ है। नेक्स्ट ईयर मैं इसको 12 इंच की पॉट देंगे। 12 इंच की पॉट देने से मेरा फ्लावर प्लांट और भी ज़्यादा बुशी होगा। देखिए कितना घना है, कितना बुशी है plant. Last video June month में हमने आप लोगों को शेयर किया था, वो वीडियो भी आप लोगों ने देखा है। अब मैं बात करूंगा इंसेक्टिसाइड आपको बारिश के टाइम में, मानसून टाइम में, July month, August month, September month, ऐसा करके क्या देंगे आप। 10 से लेके 15 दिन अंतर से एक बार कॉन्फिडर यानी कि इमिडाक्लोप्रिड 1 एम एल एक लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कभी-कभी इसके ऊपर कटरपिलर देखने को आएगा। कटरपिलर अगर देखते हैं तो प्रोफेक्स सुपर 1.5 एम एल पर लीटर वाटर डिजल्व करें और ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे कर दीजिए।
अगर कटर पिलर नहीं है तो परफेक्ट सुपर स्प्रे ना करें। फंजीसाइड पंद्रह दिन में एक बार रिडोमिल गोल्ड दो ग्राम एक लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अभी आपको पीजीआर देने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी फ्लावर प्लांट अनहेल्दी है, बहुत ज़्यादा हेल्दी नहीं है, तो आप पीजीआर ज़रूर यूज करें। फर्टिलाइज़र पंद्रह दिन में एक बार डीएपी, मान लीजिए दस इंच की पॉट है, दस से लेके पंद्रह ग्रानुल्स डीएपी आप दे दीजिए, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। पोटाश चाहे तो आप दीजिए, ना चाहे तो नहीं भी देंगे तब भी चलेगा। लेकिन आज मैं कुछ फर्टिलाइज़र देंगे ताकि हमारी फ्लावर प्लांट को बूस्टिंग मिलता रहे। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी ये फ्लावर प्लांट में बरसात के टाइम में आ सकते हैं। लीफ लाइट ग्रीन या पेल येलो कलर का हो सकता है। तो आपको मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट पंद्रह दिन में एक बार two gram per litre water dissolve करके स्प्रे करना है। उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू और नहीं तो एम्पक्सिलिन कम्बी टू, मैं दोनों ही यूज करता हूँ। आप कोई भी एक लीजिए और लेके स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अभी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बारिश के टाइम में हम नहीं देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, सिर्फ केमिकल फर्टिलाइज़र देंगे। लेकिन एक बार अभी हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र भी दे देंगे कुछ। और ये फ्लावर प्लांट अभी खुले आसमान के नीचे ही रखेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर बारिश हो गए हैं और इसके बाद आप पानी इसमें कम से कम दीजिए, और नहीं तो रूट रॉट होगा। रूट रॉट होगा तो ये फ्लावर प्लांट धीरे धीरे करके जितने भी लीफ है पूरे लीफ झरा देंगे, एक भी लीफ नहीं बचेंगे और आपके फ्लावर प्लांट धीरे धीरे करके मरता चला जाएगा। इसलिए काइंडली आप ओवर वाटरिंग ना करें। रेनी सीजन में भी देखिए, अभी मेरे पॉट की जो सॉइल है कुछ ड्राई है, बिल्कुल ड्राई नहीं है इसमें, ये देखिए मॉइस्चर है। तो सॉइल जब आप तैयार करेंगे, ये सॉइल अच्छा सा वेल ड्रेन्ड सॉइल तैयार करें। इन केस अगर आप अभी mogra flower plant लगाने की प्लानिंग कर रहे होंगे तो आप ज़रूर लगाएं, अभी से लगाइए। लगाने के बाद आप आपकी फ्लावर प्लांट को बुशी करिए और इसके बाद नेक्स्ट ईयर से आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा और अच्छा ब्लूमिंग होंगे। अभी भी दो चार फ्लावर तो आएंगे, कुछ फ्लावर अभी भी खिलेंगे, लेकिन नेक्स्ट सीजन से आपको अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। अभी देर ना करते हुए कुछ फर्टिलाइज़र हमको देना है। ये मेरे पास नीम खली है, देखिए मैं एक चम्मच यहाँ से नीम खली लेंगे। दस इंच की पॉट में एक चम्मच नीम खली हम घुमा के दे देंगे चारों साइड में। ये हमने नीम खली डाल दिए है। इसके बाद हमको देना है एक चम्मच बोन मिल। ये मेरे पास बोन मिल है।
ये देखिए बोन मिल है और इसके साथ ही हमको देना है एक चम्मच हॉर्न मिल। एक एक चम्मच करके बोन मिल, हॉर्न मिल, नीम खली दे दिए हैं। इसके बाद डीएपी यानी कि di ammonium phosphorus, di ammonium phosphate होता है इसके अंदर, यानी कि फास्फोरस की मात्रा काफ़ी होता है। तो हम अभी 10 से लेके 15 ग्रानुल्स देंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट 15 ग्रानुल्स हो जाएगा। अभी हमको बहुत ज़्यादा बूस्टिंग नहीं देना है क्योंकि रेनी सीजन में जो बारिश की पानी होते हैं इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है, तो हमको बहुत ज़्यादा डीएपी देने की अभी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। पहले, इससे पहले हमने कम से कम 20 ग्रानुल्स दिए, इससे कम नहीं दिए, लेकिन अभी क्वांटिटी कुछ कम कर दिए हैं। बारिश की पानी, पानी के साथ जो न्यूट्रिशन होता है वो हमारे फ्लावर प्लांट को बहुत ज़्यादा बूस्टिंग कर देते हैं। अब एप्सम सॉल्ट हमको एक चम्मच देना है। देखिए मैग्नीशियम सल्फेट एक चम्मच। हमारे फ्लावर प्लांट की जो लीफ है, लीफ को अच्छे रखेंगे, ग्रीन बना के रखेंगे और इसका जो क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल बनने के लिए हेल्प करेंगे। इसके साथ कुछ पटाश इस बार तो मैं दे दूंगा, आगे चल के हो सकता है पटाश हम कम देंगे या नहीं भी देंगे तब भी चलेगा। आधा चम्मच एन पी के जीरो जीरो पचास। आपके पास अगर एम ओ पी यानी कि muriate of potash red colour के होता है, अगर है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमने फर्टिलाइज़र दे दिए। देखिए ऐसे करके ही आपको फर्टिलाइज़र देना है। अगर आपके पॉट के सॉयल अभी गीली है तो आप काइंडली गुराई ना करें, अगर हल्का मॉइस्ट है तो आप काइंडली गुराई कर दीजिए। गुराई के लिए कोई भी एक टूल्स लेंगे, ऐसे हल्का हल्का गुराई करेंगे। ये देखिए हल्का हल्का गुराई कर देंगे। अगर कोई भी कचरा होगा पॉट में तो आप ज़रूर सफाई करें। ये देखिए इसके बाद हमको पानी देना है। देखिए अभी हम पानी दे देंगे। फर्टिलाइज़र दिए हैं, पूरा फर्टिलाइज़र सॉइल के साथ अच्छा से मिक्स हो चुके हैं और हम पानी आज अच्छा से दे देंगे। दोस्तों कोई भी क्वेरी है आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिएगा, आप लोगों को पूरे कमेंट्स की आंसरिंग कर दिया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.